आज कक्षा छः के बच्चों को संस्कृत विषय के अंतर्गत मैं ग्यारह बारहवां पाठ जो गिनती से संबंधित है वो पढ़ाऊंगी। द्वादशः पाठः दसमः त्वम् असि दसवें तुम हो। एकदा दस बालका स्नानाय नदीम अगच्छन्। एक बार, एकदा मतलब एक समय, बहुत समय पहले, दस बालका स्नानाय नदीम अगच्छन्, दस लड़के नहाने के लिए नदी पर गए। ते नदी जले चिरम स्नानम अकुर्वन्, उन्होंने नदी के जल में देर काल तक स्नान किया। ततः ते तीर्त्वा पारं गताः, तब वे तैरकर पार चले गए। तदा तेषां नायकः अपृच्छत्, तब उनके नायक ने, ग्रुप लीडर ने, जो लड़के गए थे, दस लड़के थे, और उनके जो नायक था, जो ग्रुप लीडर था, उसने पूछा, अपि सर्वे बालकाः नदीम उत्तीर्णाः, क्या सभी लड़के नदी तैरकर पार कर गए? तदा कश्चित् बालकः अगणयत्, तब किसी बच्चे ने गिनती की। एकः, द्वौ, त्रयः, चत्वारः, पंच, षट्, सप्त, अष्टौ, नव इति। जब ग्रुप लीडर ने पूछा कि क्या सभी पार निकल गए, तो एक किसी लड़के ने अपने आप सबको गिनती की, तो उसने गिना एक, एक मतलब एक, दो मतलब दो, त्रयः तीन, चत्वारः चार, पंच पाँच, षट् छः, सप्त सात, अष्टौ आठ, नव नौ इति। बस इतना बोल के वो रह गया। सह स्वयं न अगणयत, उसने खुद की गिनती नहीं की। अतः सह अवदत, इसलिए वह बोला, नव एव सन्ति, नौ ही हैं। दसमः न अस्ति, दसवां नहीं है। अपरः अपि बालकः पुनः अन्यान बालकान अगणयत, फिर दूसरे लड़के ने और उसके बाद अन्य लड़कों ने भी गिनती की। तदा अपि नव एव आसन, तब भी नौ ही थे। अतः ते निश्चयम अकुर्वन् यत् दशमः नद्यां मग्नः, इसलिए उन लोगों ने निश्चय किया कि दसवां नदी में डूब गया।
ते दुखिताः तूष्णीम अतिष्ठन, वे दुखी और शांत थे। ये क्या आपने देखा कि दस बालक स्नान करने गए, सभी ने स्नान किया। जब ग्रुप लीडर ने, नायक ने पूछा कि क्या सभी नदी पार कर गए, तो किसी ने गिनती की एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। उसने खुद को नहीं गिनता, गिना, इसलिए वह बोला कि नौ ही है, दसवां नहीं है। फिर दूसरे अपरा माने दूसरे बालक ने भी गिना, फिर और बालकों ने गिना। जो गिनती करता था वह खुद की गिनती नहीं करता था, इसलिए अंत में उन लोगों ने निश्चय किया कि दसवां नदी में डूब गया और ये सोचकर सभी नदी किनारे दुखी और शांत होकर बैठ गए। इतने को आप बार बार पढ़ें, इस अर्थ को सुने। अगले वीडियो में मैं इसका शेष भाग भेजूंगी। धन्यवाद।